हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, indian Navy में ऑफिसर की वैकेंसी आ गई है और इसमें ट्वेल्थ पास जो आपकी क्वालिफिकेशन रखी गई है और फॉर्म भरने स्टार्ट हो गए हैं, तो आप जल्दी से जल्दी इसमें apply करें। कौन कौन इसमें apply कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कितनी वैकेंसी है, ये सब इस वीडियो में जानेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये Official notice है और आप इसमें देख सकते हैं ten plus two B tech. इसका मतलब ये है टेन प्लस टू पे आपकी apply कराया जाएगा आपसे, फिर आपको बी टेक कराई जाएगी और आपको जॉब मिल जाएगी। इसमें आपको कोई खर्चा नहीं देना। कभी ये सोचो कि बी टेक के पैसे देने नहीं, गवर्नमेंट खुद आपको पढ़ाएगी बी टेक लेवल तक और आपको पे भी मिलेगी, सैलरी भी मिलेगी। कैडेट एंट्री स्कीम आप देख सकते हैं और परमानेंट कमीशन की है ये जॉब, यानी कि परमानेंट जॉब है। तो इसमें देख सकते हैं एप्लीकेशन छः अक्टूबर से स्टार्ट हो गए हैं। अनमैरिड मेल candidate इसमें apply कर सकते हैं और टेन प्लस टू वाले apply कर सकते हैं। एजुकेशन ब्रांच में आप देख सकते हैं पाँच vacancy है। एग्जीक्यूटिव इंजीनियरिंग और इलेक्ट्रिकल ब्रांच में उनतीस हैं, तो टोटल चौंतीस हैं ये vacancy आप देख सकते हैं। और इसमें आप देख सकते हैं जेई मेन का एग्ज़ाम जिसने दिया है, जेई मेन वो इसमें apply कर सकता है ट्वेंटी ट्वेंटी में। ये यहाँ पे लिख रखा है दो हज़ार बीस में जिसने जेई मेन का एग्ज़ाम दिया है वो इसमें apply कर सकता है। तो आप में से नॉन मेडिकल वाले जितने भी बच्चे होंगे उन्होंने ये एग्ज़ाम दिया होगा। ना ही आपको इसमें कोई टेस्ट देना है, सीधा आपका जेई मेन का जो स्कोर है, जो आपका रिजल्ट आया था जेई मेन का, उसके नंबर के बेसिस पे ये आप apply कर सकते हैं। इसमें आप एज लिमिट देख सकते हैं, दो जुलाई दो हज़ार एक से लेकर दो एक जनवरी दो हज़ार चार के बीच आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, तो आप इसमें apply कर सकते हैं। फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ आपके पास होना चाहिए, सेवेंटी परसेंट आपकी परसेंटेज होनी चाहिए और पचास परसेंट मार्क्स आपके इंग्लिश में होने चाहिए। और इसमें आप देख सकते हैं जो जो apply कर सकते हैं, जेई मेन ट्वेंटी ट्वेंटी में होना चाहिए। जेई मेन का ये एग्ज़ाम होता है बीटेक वालों के लिए, तो इसमें जो आपका ऑल इंडिया रैंक आएगा उसके बेसिस पे होगा। फिर उसके बाद आपका मेडिकल वगैरह होगा। टैटू के बारे में बताया गया, परमानेंट टैटू नहीं होना चाहिए। प्रमोशंस आपके दिखाए गए हैं। जब आपका एक चार साल का एक कोर्स हो जाएगा बीटेक का जो ये कराएंगे, फिर आप लेफ्टिनेंट पोस्ट पे आप वहाँ पर सिलेक्ट हो जाएंगे। और, और आप देख सकते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर, इसमें कट ऑफ लगाई जाएगी जेई मेंस पे, उसी के हिसाब से फिर आपका एसएसबी लिया जाएगा। एसएसबी आपका बेंगलोर, भोपाल, कोलकाता, विशाखापट्टनम में होगा और ये नवंबर से लेकर जनवरी दो हज़ार बीस तक चलेंगे। तो जो जो बच्चे इसके लिए एलिजिबल है, जिन्होंने बारहवीं पास की है साइंस साइड से, उनके लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है ये। उनको फ्री में पढ़ने का मौका भी मिल रहा है और sarkari jobs भी मिल रही है, तो दोनों काम एक साथ हो जाएंगे। तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं।
दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप भी जॉब या जॉब से जुड़ी जानकारी पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लें। धन्यवाद दोस्तों।